Hello everyone rule number twelve क्या कहता है आपका? The plus एडजेक्टिव अगर स्ट्रक्चर यूज़ हो रहा है एक सेंटेंस में एज अ सब्जेक्ट तो वो आपका प्लूरल नाउन की तरह यूज़ होगा ओके ये जो आपका कंस्ट्रक्शन है, ये आपका क्या करता है? ग्रुप ऑफ़ पीपल को रिप्रेजेंट करता है, जो क्या कर रहा होगा आपका एक ही विशेषता को दर्शा रहा होगा या फिर बता रहा होगा। एग्ज़ाम्पल देख लेते हैं आपका the poor is struggling okay तो यहाँ पे देखिए आपका द आर्टिकल यूज़ हुआ, इसके बाद हमने क्या कर रखा है? पुअर जो कि एडजेक्टिव होता है उसको यूज़ कर रखा है। ये जो द पुअर है ना, ये मिलके एक प्लूरल नाउन बना है। यहाँ पे आपका जो द पुअर है, इसका मतलब है लोग जो क्या गरीब है। Okay people who are poor ये इसका मीनिंग है द पुअर का। अब मैंने बताया अच्छा एक चीज़ आपको ध्यान रखनी, मैंने यहाँ पे इतना तो बता दिया कि द आर्टिकल उसके बाद एडजेक्टिव है सब्जेक्ट की तरह यूज़ हो रहा तो उसके अकॉर्डिंग प्लूरल वर्ब आएगा तो इज़ नहीं आएगा आर आएगा, ये तो क्लियर हो गई। लेकिन एग्जामिनेशन में क्या एरर दे देता है, वो क्या कर देगा द पुअर्स कर देगा ओके ये बिल्कुल गलत गलत होगा, ध्यान रखिएगा। एडजेक्टिव है पुअर इसके साथ एस और ई एस हमको यूज़ नहीं करना है, ये दूसरा एरर बन जाता है। एक एरर एग्जामिनेशन में बनता है कि द पुअर के साथ इज़ दे देगा, गलत है आर आएगा। दूसरा एरर ये दे देगा, वो लिख देगा आपका द पुअर्स ओके गलत हो जाएगा, पुअर एडजेक्टिव है, इसके साथ एस और ई एस किसी भी एडजेक्टिव के साथ एस और ई एस नहीं लगाना हमने, क्लियर है? तो ये ध्यान रखना है हमने। अब स्ट्रगलिंग क्या है आपका एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की तरह यूज़ हो रहा है, इज़ यहाँ पे क्या है आपका लिंकिंग वर्ब है। एक और एग्जांपल हम डिस्कस कर लेते हैं। दूसरा सेंटेंस क्या है आपका, the rich often have better access to education okay तो यहाँ पे द रिच है, द आर्टिकल है, रिच आपका एडजेक्टिव है, फिर से यूज हुआ है एज अ सब्जेक्ट ओके तो ये आपका प्लूरल नाउन है, इसके अकॉर्डिंग प्लूरल वर्ब आएगी, बिल्कुल हैव बिल्कुल करेक्ट है। ऑफन आपका एडवर्ब है, एडवर्ब क्या करता है, वर्ब को मॉडिफाई करेगा, तो ये हैव वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। हैव जो है वो आपका स्टेटिव वर्ब है ओके ट्रांजिटिव वर्ब होता है, इसका ऑब्जेक्ट होना चाहिए, तो बेटर एक्सेस क्या है, नाउन फ्रेज जो हैव वर्ब का क्या है, ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे बेटर एक्सेस में बेटर जो है वो आपका एडजेक्टिव हो गया, कंपैरेटिव डिग्री का good better best okay access noun हो गया, ये क्या कर रहा है आपका बेटर एडजेक्टिव क्या कर रहा है, एक्सेस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। टू education की अगर हम बात करेंगे तो टू प्रपोजिशन हो गया, education नाउन हो गया, और नाउन क्या है, टू प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, क्लियर है। यहाँ पे जो टू education है वो आपका एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है एक्सेस नाउन को मॉडिफाई करने के लिए। यहाँ पे एडवर्ब लिख दिया है, ये इनकरेक्ट हो जाएगा, it should be an adjective okay क्योंकि एडजेक्टिव ही क्या करते हैं आपका नाउन को मॉडिफाई करते हैं, तो ध्यान रखना आपको ओके ये आपका एडजेक्टिव है जो क्या कर रहा है, एक्सेस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। दो तरीके की एरर एग्जामिनेशन में बनेंगी, द रिच ऑफन हैज लिख दिया जाएगा, गलत हो जाएगा, हैव आएगा। दूसरा एरर बनेगा द रिचेस लिख देगा, गलत हो जाएगा, द रिच करेक्ट है ओके इसी से रिलेटेड एक और आपका एग्जाम्पल है, वो भी डिस्कस कर लेते हैं लगे आप। तीसरा एग्जाम्पल क्या कर रहा है आपका, the elderly require special care and attention okay तो यहाँ पे द आर्टिकल है, एल्डरली जो है वो आपका एडजेक्टिव है, ध्यान रखिएगा। अब ये आपका सब्जेक्ट की तरह काम कर रहे हैं तो आपका प्लूरल नाउन है। द एल्डरली जो आपका यहाँ पे फ्रेज है, इसका मतलब है पीपल who are old वो लोग जो क्या है आपकी बूढ़े हैं ओके वृद्ध अवस्था में ओके तो उनको हम क्या कहेंगे आपका the elderly कहेंगे। रिक्वायर देखिए आपका प्लूरल वर्ब है रिक्वायर्स होता तो ये सिंगुलर वर्ब होता, गलत होता ओके तो ये ध्यान रखना आपको रिक्वायर बिल्कुल करेक्ट है प्लूरल वर्ब है मीन वर्ब है रिक्वायर what तो रिप्लाई मिला स्पेशल केयर एंड अटेंशन तो व्हाट का रिप्लाई मिल रहा है वर्ब से पूछने पे तो ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट है बेसिकली रिक्वायर वर्ब का ओके नाउन फ्रेज है। यहाँ पे स्पेशल आपका क्या एडजेक्टिव है जो केयर और अटेंशन नाउन को क्या कर रहा है मॉडिफाई कर रहा है, और केयर और अटेंशन नाउन क्या है एंड कंजंक्शन से जुड़े हुए जो क्या आपका एक कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसे से रिलेटेड आपके दो क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए लेके आया ओके ये क्वेश्चन आपने होमवर्क में करने हैं और इनका आंसर आपने कमेंट करके बताना है ओके अच्छे क्वेश्चन है the brave was honoured with medals of their for their courage okay दूसरा आपका the rich are often targeted for higher taxes okay तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी जो रूल मैंने बताया, मैंने क्या रूल बताया उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। दा होगा एडजेक्टिव लिखा होगा उसके बाद दोनों जो है वो आपका सेंटेंस के सब्जेक्ट होंगे तो वो आपके प्लूरल कंसिडर होंगे प्लूरल वर्ब और प्लूरल प्रोनाउन के अकॉर्डिंग आएगा प्लूरल पॉजिटिव एडजेक्टिव उनके अकॉर्डिंग आएगा, ठीक है। दूसरा चीज क्या आता है एग्जामिनेशन में, जो एडजेक्टिव होगा दा के बाद लिखा हुआ उसके साथ एस और ई एस लगा देगा, उसको प्लूरल फॉर्म में दिखा देगा, वो भी आपका क्या होता है एक एरर होता है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी। मिलते हैं in the next okay in the next class, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।